बिना लाइसेंस के चल रहे पैथलोजी लैब और कलेक्शन सेंटर जिला श्वास अधिकारी के आदेश वे भी असर ग्वालियर में बिना लाइसेंस के पैथलोजी लैब और कलेक्शन सेंटर संचालित करने के मामले सामनी आए दरसल बीते दिनों गौलियर के मुखे श्वास तेंग्चे के साधिकारी द्वरा 24 पैथालोजी लैब और कलेक्शन सेंटरों के लाइसेंस निरस्ट कर दिये गए थे क्योंकि इन पैथालोजी लैब के लाइसेंसों की समय सी माँ 31 मार्ज 2030 को समाप्थ हो चुकी थे इसके बाद भी इनके संचालकों द्वरा लाइसेंस नमीनी करण के लिए आवेदन नहीं किये गए जिसके चलते 31 माई 23 को स्यमेच्चो द्वरा इन पैथालोजी लैब और कलेक्शन सेंटर के लाइसेंस निरस्ट कर दिये गए लेकिन बाजूद इसके इन में से कुछ पैथालोजी लैब और कलेक्शन सेंटर चलते वे देखे गए गौर्टलभो की श्वास विभाग के लापरवाही की चलते 31 मार्ज के बाद भी तक्रीबन दो महिने तक पैथालोजी लैब संचालित रही और अव लाइसेंस निरस्टी करण के बाद भी श्वास विभाग इन पैथालोजी लैब और कलेक्शन सेंटर का संचालन रुकवाने में असफल रहा इनमें से श्रीफा पैथ लैब अत्रवाइस्ड कलेक्शन सेंटर आफ पतकाइंड कन्या बिद्याला की सामने माधोगंज लसकर ग्वालियर और साथी साथ श्वास्तिक डियाग्नोस्टिक एंड कलेक्शन सेंटर शताबदी ट्रवर्स राक्सी पुल ग्वालियर आदी लै अब इस अब पर अच्छा है आपने और आपने संग्याल में लेने के बाद में जो इसका रवारी है उनसे बुला है वो डॉक्तर दे साथ जाके निक्शन करेंगे और नियम उनसा जो भी सक्से सक्षाथ करवाई हो बिल्कुल अमनों उसे संबावित करेंगे इस बहुत सत् कुछ जगे नहीं गया जा पाए होगे जैसे आपने बताया इन पर जाके आम लोग करवा लेगें और साथ में और वी जो हमने चुब बन किया है उनको प्राहन दिवार निशन करके इसको चैप परेंगे